नमस्कार साथियों, आप सबका पुनः स्वागत है shraddha ASTRO-JYOTISH में। आज हम लोग कवर करने वाले हैं तुला लग्न की kundli में यदि बुध एकादश भाव में बैठे तो किस प्रकार का फल होता है। इससे पहले हम लोगों ने सूर्य, चंद्रमा और मंगल की कंप्लीट वीडियो रिकॉर्डिंग चैनल पर अपलोड कर दी है। कोई भी व्यक्ति सूर्य, चंद्रमा, मंगल, राहु, केतु तक नौ के नौ ग्रहों का बारह अलग अलग लग्न की अलग अलग राशियों में भृगु सरल पद्धति अनुसार फल को जानना चाहता है, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबाएगा तो जो भी टाइमली अपलोडेशन हो रहा है भृगु सरल पद्धति अनुसार नौ के नौ ग्रहों का वो आपको मिलता रहेगा। मेरा नाम है sanat vajpayee, पंद्रह साल का अनुभव है मुझे साइंस एंड astrology में। हमारे बारे में और अधिक जानकारी के लिए सिंपली गूगल करें, sanat vajpayee लिखें, आपको हमारे बारे में कंप्लीट इन्फॉर्मेशन, मेरा एजुकेशनल बैकग्राउंड पता लग जाएगा। अच्छा, इसको हम ये भी कह सकते हैं तुला लग्न का आ, सिंह राशि का बुध। तो ये ध्यान रखिए, खाली एकादश भाव में बुध बैठा है उससे बात नहीं बनेगी। हमें ये कहना पड़ेगा कि एकादश भाव में सिंह राशि का बुध वो एक अलग प्री इमेज लेकर चलता है। काल पुरुष की kundli में जो ये पांचवा भाव वो क्या लेकर आता है या पांचवें भाव का नेचर क्या है, ये जाने बगैर हम कभी भी सिर्फ ये कहने भर से बात नहीं बनेगी कि बुध ग्यारहवें भाव को रिप्रेजेंट करता है। तो ये शुरुआत करते हैं इसके फल का। एकादश भाव, यहाँ से गिनते हैं एंटी क्लॉकवाइज तो ये बढ़ता है ग्यारहवां भाव। एकादश भाव हमारी इच्छा पूर्ति का भाव होता है, विश कंप्लीशन का, आय का, इनकम का, मित्रों का, नेटवर्किंग का। एकादश भाव के मजबूत होने पर हमारी सभी प्रकार की इच्छाएं पूरी होती है, चाहे वो इच्छा किसी आ, आपने डिज़ायर लगाई हो कॉलेज टाइम में कि यार मेरी इस लड़की से शादी हो जानी चाहिए थी, अगर 11th house strong है तो वो भी एक विश है जो समय पर पूरी होगी। क्लियर हो गया। और स्पेशली उनसे रिलेटेड प्लैनेट अगर इनके साथ संबंध, जैसे मान लीजिए इसका स्वामी मंगल संबंध बना रहा है इसके साथ, तो पत्नी भाव का स्वामी आपकी इच्छा पूर्ति के साथ संबंध बना रहा है, तो मन वांछित आपको दिलाएगा। रोमांस भाव है तो आपको मन मानसिक आपको कॉलेज में इस प्रकार का रोमांटिक लाइफ देखने को मिलेगा। तो ये सारी चीज़ें कनेक्ट करनी पड़ेंगी। फिलहाल यहाँ बुध बैठे हैं, जो बुध सूर्य के साथ बुध आदित्य योग में इन्वॉल्व होते हैं, यानी इन ग्रहों की अच्छी मैत्री है, अच्छी दोनों में अंडरस्टैंडिंग है। बुध एक लौता ऐसा ग्रह है जो दोनों ही लॉबी, सूर्य की लॉबी हो चाहे shani की लॉबी, बराबर की इज्जत मिलती है उसको। तो जब बुध यहाँ बैठते हैं तो बुध को मन में ये तो है कि भाई हाँ सूर्य मेरी बड़ी रिगार्ड करते हैं, मैं भी यहाँ पर अपनी बुद्धिमत्ता का पूरा परिचय दूंगा। तो बुध यहाँ आपको दिल खोल कर देने वाले हैं। इच्छा 11th house में वैसे भी कोई प्लैनेट कुछ एक केसेस में, एक्सेप्शनल केसेस में बुरा होता है, अदरवाइज यहाँ सब बेनिफिट देने वाले होते हैं। तो यहाँ नौवें भाव का स्वामी ग्यारहवें भाव में बैठा अपने से एक दो तीन होकर, तो ये बहुत अच्छा है। आपके पिता आपकी इच्छाओं को पूरी करेंगे। कोई भी इस प्रकार की इच्छा आपके भाग्य संबंधी, लंबी यात्रा, एजुकेशनल, पीएचडी डिग्री, वो सब पूरे होने होने वाली है। और उसमें अगर एक दो तीन, तीन नंबर इसमें कनेक्टिविटी का काम करेगा। तीन नंबर is what? तीन नंबर आपके छोटे भाई बहन की बात करता है। तो छोटे भाई बहन के कारण आपके पिता संबंधी जो भी आपने कोई इस प्रकार की इच्छा करी है या कोई गेन आपको पिता से मिलने वाले, इच्छा पूर्ति होगी आपकी। और बुध एकादश भाव में बैठकर वहां से फलों को यहाँ ट्रांसफर कर रहा है, यानी ऐसा व्यक्ति अपने एजुकेशनल टाइम से ही अपने लिए कुछ ना कुछ अर्निंग करने लग जाता है। अपने लिए मतलब अपनी पढ़ाई के लिए कुछ ना कुछ अर्निंग। देखिए अगर कोई लॉर्ड यहाँ बैठकर देखता है तो यानी वो पढ़ाई से 11th house को स्ट्रॉन्ग कर रहा है। अभी क्या है, ये व्यक्ति अब इसके लिए तो है वो इंडिपेंडेंट है वो इसके लिए, ठीक है, अपने भाग्य से अपने आय को वो बढ़ा रहा है और वो उस आय से एजु ऐसे लोगों का जब कभी भी जब 11th house में बैठकर प्लैनेट मजबूत स्थिति में फिफ्थ हाउस को देते हैं, ऐसे लोग बहुत अच्छी चैरिटी करते हैं, खासकर लोगों की एजुकेशन को इम्प्रूव करने के लिए। नॉट ओनली इन्होंने अपने एजुकेशन में स्टार्टिंग से इन्वेस्ट किया है अपने धन से, इन्होंने अपने अर्निंग बड़े होने के बाद दूसरों के परिवारों के पढ़ाई में भी बच्चों के खर्च किए। तो ऐसे लोग अच्छी चैरिटी करते हैं एजुकेशन को लेकर। इनफैक्ट यही इनके भाग्य को बढ़ाने वाला है। और बारहवें भाव का स्वामी अपने से ग्यारह होकर बैठता है, तो जब बारहवें भाव का स्वामी बैठ तो मतलब व्यय से आय तो बड़ा अच्छा कॉम्बिनेशन है। अब खर्च जितना करते हैं उतना ही आपको प्रॉफिट दिखाई देता है। कई बार ऐसा कॉम्बिनेशन बनता है, यार हम खर्च करते हैं तो हमारा 11th house कमज़ोर अवस्था में चला जाता है कि यार क्यों खर्च किया, इसमें हमने कहीं इन्वेस्ट किया। इनफैक्ट नॉट एग्जैक्टली हम इसके लिए खर्च वर्ड यूज़ कर सकते हैं। जो भी आपकी इन्वेस्टमेंट आपने कहीं लगाई है वो इन्वेस्टमेंट आपके शेयर मार्केट से संबंधित, मैथ्स के संबंधित, म्यूचुअल फंड से संबंधित हो सकती है, वो आपके आय का कारण बन जाती है। अब इसमें खाली सूर्य की स्थिति पता लग जाए तो हम एग्जैक्टली बता सकते हैं कि इसके इनकम में कौन कौन, जैसे मान लीजिए सूर्य यहाँ बैठ जाते हैं तो ये आदमी सूर्य जनरली गवर्नमेंट इस प्रकार के रेवेन्यू डिपार्टमेंट से आए, इस प्रकार की इनकम की बात करता है। तो जब ये बात यहाँ होती है तो वो आदमी शेयर मार्केट से भी पैसा बनाने लग जाता है, क्योंकि वो खर्चा किया उसने, शेयर खरीदा, उसके बाद उसको आय हुई। तो ये बात भी दिखाई देती है बुध की यहाँ बैठने से। तो बुध की नज़र आपके ना सिर्फ फिफ्थ हाउस में आपके बचपन से पढ़ाई में इन्वेस्टमेंट की बात करता है, आपके बुद्धिमान होने की विवेक शक्ति की बात करता है, आपकी जो भी डिग्री डिप्लोमा आप करेंगे उसमें shani की टेंडेंसी होगी, लाभ लेने वाली भी और बुध की बुद्धिमानी भी होगी। क्लियर हो गया? तो ध्यान रखिएगा, बुध वहां से बहुत अच्छी नजर गड़ाए बैठे हैं आपके पंचम भाव में। तो कुल मिला के रिजल्ट ग्यारहवें भाव में लगभग सभी प्लैनेट बहुत अच्छा रिजल्ट देते हैं। तो दोस्तों आज की इस क्लास में इतना ही। आपको क्लास कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताइएगा। मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए जय श्री भृगु पराशरा, जय श्री शुक्राचार्य, नमस्कार।